Hi all, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम grading करना सीखेंगे, जिससे हम स्मॉलेस्ट साइज़ को लार्जेस्ट साइज़ में कैसे कन्वर्ट करेंगे वो देखेंगे। आजकल वैसे कंप्यूटर से होती है grading, लेकिन हम मैनुअली सीखेंगे। स्केल में जो ब्लू कलर से लाइन इंडिकेट हो रही है वो वन इंच है। वन इंच का आधा कर देंगे तो ये हाफ इंच का पॉइंट हो गया, और जो शेडेड पार्ट आपको दो पॉइंट्स का नज़र आ रहा है वो है वन एट्थ। तो इस मेजरमेंट की हमें ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम अपना पैटर्न ट्रेस कर लेंगे। ये मीडियम साइज़ का पैटर्न है। pattern Grading करने के लिए हमें हॉरिजेंटली और वर्टिकली काम करना होता है। तो सबसे पहले हम इसको ट्रेस कर लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि grading कैसे होती है। हमारा पैटर्न ट्रेस हो गया है। अब हम स्केल की मदद से वो जो हमने शेडेड पार्ट किया था उसकी हेल्प से हम मार्किंग करना शुरू करेंगे। नेक में हम स्टार्ट करेंगे। नेक से अंदर की तरफ लेंगे वन एट्थ और इसी पॉइंट से हम ऊपर की तरफ ले लेंगे वन एट्थ। अब शोल्डर को भी वन एट्थ बाहर की तरफ मार्क करेंगे और इस पॉइंट से ऊपर की तरफ भी वन एट्थ मार्क करेंगे। दोनों पॉइंट्स को मैच कर देंगे तो हमारा नेक और शोल्डर में जो हमने वन एट्थ बढ़ाया है वो हमें मिल जाएगा। और आर्म होल में हम वन एट्थ डाउन करेंगे और इन पॉइंट्स को आपस में मैच करके एक नया आर्म होल हमें मिल जाएगा। तो नया आर्म होल हमारा रेडी है। अब साइड सीम में हम भी बढ़ाएंगे one fourth inch. One fourth inch का हम निशान लगाएंगे और इसको बढ़ा देंगे आर्म होल को आगे तक। अब इसके बाद नीचे की तरफ भी वन फोर्थ इंच हम आगे बढ़ाएंगे और फिर इन दोनों को मैच कर देंगे। आप इसे हाफ इंच भी ले सकते हैं। अब इसको मैच करने के बाद हमें साइड सीम में भी हमारा ग्रेड हो गया है, बढ़ गया है साइज़। अब नीचे की तरफ हम लेंगे हाफ इंच और नीचे को भी हम इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे।
नेक की शेप दे देंगे तो हमारा नेक्स्ट साइज़ हमें मिल गया है। अब नेक्स्ट साइज़ बनाने के लिए हम कलर दूसरा ले लेते हैं और नेक से हम वन एट्थ आउट करेंगे और शोल्डर से भी वन एट्थ आउट कर देंगे। उसके बाद इस पॉइंट से ऊपर वन एट्थ जाएँगे, नया पॉइंट आ गया है। और शोल्डर की तरफ़ से भी उस पॉइंट से ऊपर की तरफ़ वन एट्थ जाएँगे, मिला देंगे और नेक की शेप दे देंगे। आर्म होल में भी हम वन एट्थ डाउन कर देंगे और फिर दोनों पॉइंट्स को मैच करने के बाद हमें एक नया आर्म होल मिल जाएगा। साइड सीम के लिए हाफ़ इंच आगे बढ़ा देंगे, आर्म होल को मैच कर देंगे उससे। आर्म होल बड़ा हो गया और डाउन भी हो गया। नीचे की तरफ़ भी हाफ़ इंच ले लेंगे, एक स्ट्रेट लाइन लगाएँगे। साइड सीम हमारी बढ़ गई है। अब लेंथ भी बढ़ा देंगे हाफ़ इंच। तो ये हमारा एक और नेक्स्ट साइज़ जो है वो रेडी है। अब नेक्स्ट साइज़ के लिए वन एट्थ अंदर, वन एट्थ ऊपर, शोल्डर में भी वन एट्थ बाहर, वन एट्थ ऊपर, न्यू लाइन मैच करेंगे। कलर दूसरा चेंज कर लेते हैं, नेक की शेप दे देंगे। Arm hole one eighth down करेंगे, हाफ इंच एक्सटेंड करेंगे और नया आर्म होल रेडी है। अब नीचे की तरफ़ हाफ इंच लेंगे और साइड सीम के लिए भी हाफ इंच लेकर साइड सीम को एक्सटेंड कर दिया। इधर हाफ इंच और नीचे लेंथ इंक्रीज़ कर दी, तो ये एक और साइज़ हमारा रेडी है। तो इस तरह से हमने grading करी है। आई होप आपको grading समझ आई होगी। कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ पूछें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।